नमस्ते, आप सबको Annpurna चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे फ़िश करी। उसके लिए हमें चाहिए फ़िश, सरसों, जीरा, गार्लिक पेस्ट, हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, नमक, सरसों तेल, पानी, सरसों, जीरा, सौंफ, करी पत्ता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पे मैंने फ़िश ले लिया है और इसे अच्छी तरह से धो दिया है। अभी मैं इसके ऊपर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी फ़िश के साथ। ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसे कवर कर लेंगे और रख लेंगे थोड़ी देर के लिए। फिर मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है। पैन हमारा गर्म हो गया है। अभी मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाल देती हूँ। ये देखिए, तेल गर्म हो गया है और जो मैंने मैरिनेट करके रखी थी फ़िश, उसे अभी मैं इसमें डाल दूँगी। थोड़ी देर के लिए कवर कर लूँगी। ये देखिए, नीचे की साइड हो गया है। अभी मैं इसे पलट रही हूँ। हमें इसे दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई करना है। ये देखिए, हमारा फ़िश अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अभी हम करी के लिए फिर से कढ़ाई ले लेंगे और उसमें सरसों का तेल डाल देंगे दो चम्मच। तेल गरम हो गया है। अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा सौंफ डाल देती हूँ और कटा हुआ प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे साइज़ के दो प्याज लिया है और इसे फ्राई कर लेंगे। अभी हम इसमें थोड़ा सा करी पत्ता डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमारा प्याज थोड़ा हो गया है। अभी हम यहाँ पे सरसों, जीरा और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिया है, इसे डाल देते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे तुरंत ही पानी डाल देंगे और गर्म पानी डालेंगे हम यहाँ पे। अभी हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं, रेड चिल्ली पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप हरी मिर्च भी ले सकते हैं यहाँ पे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हमें फ़िश फ्राई करते समय नमक डाला था, इसलिए हमें यहाँ पे देखकर नमक डालना है और इसे कवर कर लेंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे उबाल आने तक। ये देखिए आ गया है उबाल। अभी हम यहाँ पे टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिया है। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और दो से तीन सेकंड के लिए कवर कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक ड्राई मैंगो लिया है और उसे डाल दिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसे कवर कर लूँगी और उबाल आने तक छोड़ दूँगी। ये देखिए हमारा मसाला हो गया है। अभी हम यहाँ पे जो फ्राई करके रखे थे फ़िश, उसे डाल देते हैं।
अभी हम इसे कवर कर लेंगे 10 मिनट तक और इसे अच्छी तरह से पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए हमारा फ़िश करी एकदम होकर रेडी है। मैंने यहाँ पे इतना पतला रखा है। अभी हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। हम इसे गर्मा गर्म चावल के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे ज़रूर बनाइए। अभी ये पूरी तरह से रेडी है खाने के लिए। आशा करती हूँ मेरी ये रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी।